Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं HDFC BANK के बारे में, बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ का, जिनके लिए भी ये चैनल नया है या फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए फॉर my latest update. तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बात करते हैं HDFC BANK के बारे में। तो देख सकते हैं HDFC BANK कैसा फ्लो बनाई हुई है मार्केट में। यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं one hundred forty six, one thousand four hundred thirty nine rupees पे ट्रेड करते हुए दिख रही है। एंड आज के दिन अच्छा खासा जंप भी देखने को मिला था। ओपन हुई थी ऑफकोर्स निगेटिव से, बट जंप मेंटेन कर दी। इवन अगर बात करें तो शेयर देख सकते हैं एक हज़ार चार सौ दो रुपये से कहाँ पे पहुंच चुकी है, तो अच्छी खासी तेजी बनते हुए दिखी है। और यहीं पे जस्ट चीज़ें नहीं खत्म हो रही है। यहाँ पे एक और चीज़ कल ही के दिन बोला गया था, यहाँ पे HSBC की तरफ से यहाँ पे 22% अपसाइड, तो एक अच्छा खासा मतलब, अ, HDFC के साइड पॉजिटिव न्यूज़ निकल के रेगुलर आ रही है एंड HDFC भागने के लिए भी तैयार हो रही है। अब तैयार क्यों हो रही है, यहाँ पे देख सकते हैं 68.33% इवन अपने ब्रेकआउट के बहुत नियर बाई, अ, रीजन में आ चुकी है, तो चांसेस ना हो कि रिवर्सल देखने को मिले। देख सकते हैं इससे पहले भी ट्राई की थी शेयर ऊपर जाने का, बट रिवर्सल डाउन आते हुए दिखी, then again अभी फिर से ट्राई कर रही है मूव देने, मूव देखने का। तो बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना गाइस, क्योंकि बहुत कोई जो, अगर आप लोग पहले से मुझे सब्सक्राइब किए होंगे तो आप लोग को याद हो कि मैं रेगुलर वीडियोस HDFC पे डाल रहा था। तो यहाँ पे बहुत कोई ने हमारा बाइंग था इस पॉइंट पे एंड बहुत कोई का यहाँ पे भी बाइंग हुआ था। तो यहाँ पे जिस लोग का भी बाइंग हुआ है तो ध्यान दीजिएगा कि अगर ये इस, इस स्तर तक नहीं पहुंचती, इसको नहीं ब्रेक करती है, तो हमारा सपोर्ट किस टाइप से रहेगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आपको रिवर्सल दे दी तो आप क्या करोगे, सिंपल है भाई, क्या करोगे उसके बाद। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ पे ध्यान देना है। ये रेंज आपको यहाँ तक कवर करने का पूरा का पूरा चांसेस बना रही है। देख सकते हैं लास्ट टाइम भी हिट करते हुए दिखी थी, बट फिर डाउन आ गई एंड then इस बार भी फिर से हिट करने का ट्राई कर रही है। तो हिट करने का ट्राई करे तो एक कुछ मेजर जोन सब याद कर लो कि अगर नहीं हिट करने हो करती है तो 2 से 3% का तो प्रॉफिट गेन कर ही सकते हैं कि फिर से तो डाउन आएगी इस एरिया तक। तो यहाँ पे ये एरिया आपका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। एंड अ-, मतलब अगर अगले दिन या परसों जब भी थर्सडे फ्राइडे किसी भी दिन टच करते हुए दिखती है तो उसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बनाऊंगा इस पे, क्योंकि वहाँ पे सपोर्ट चेंज होते हुए दिखेगा। बट ऐसे अभी के लिए आप एडवांस में ये सपोर्ट रखो, एडवांस में ये सपोर्ट रखो कि अगर ऊपर जाती है, मतलब इस रेंज में 1450 के रेंज में पहुंच जाती है शेयर एंड फिर से डाउन ट्रेंड रिवर्सल, रिवर्सल वाला सीन क्रिएट करती है, तो हमारा यहाँ पे आउट होना एक बेस्ट ऑप्शन बनता है। आउट होना क्या, यहाँ पे 2-3 सपोर्ट है जो ध्यान देना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग देखेंगे कैसे कंसोलिडेट करके पहुंची है, कितने दिन में पहुंची, ये सारा चीज़ चेक करके ही हम लोग सपोर्ट बना सकते हैं। बट ये दोनों सपोर्ट एक मेजर रोल प्ले करेगी। बहुत कोई मतलब मेरे तरफ से तो यही सजेशन रहेगा, जस्ट सजेशन का इस फोर्स नहीं कर रहा हूँ, यहीं तक ये सपोर्ट एक मेजर सपोर्ट रह सकता है। Then उसके बाद आप आउट हो सकते हो अगर रिवर्सल में आपको वैसा देखने को मिलता है। बट टारगेट अभी के लिए यहाँ पे एंड ऐसा है अगर आप फंडामेंटली लिए हुए हो, FUNDAMENTAL मतलब सोच के, मतलब सु-, अ, अ, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए आप सोच के FUNDAMENTAL सब देख के स्टॉक बाई किए हो तो आप इतना मत पैनिक हो, शेयर मूव करेगी और बहुत खतरनाक मूव करते हुए दिख सकती है। That's all guys, बस इतनी ही अपडेट थी। बट उससे पहले की इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, जाने से पहले यहाँ पे सबसे पहले आप जाके चैनल सब्सक्राइब कर लो, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लो, तभी मेरी लेटेस्ट अपडेट आ पाएगी। बाकी सारी भी शेयर्स की वीडियो अपलोड हो गई तो प्लीज़ जाके सारी वीडियोस को वॉच करो। And last most important thing guys, this video is just for educational purpose. तो अगर इन्वेस्ट करने का प्लान करो तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात कर लेना, नहीं तो खुद से एनालाइज कर लेना।